Hi guys, welcome back to Fact Tech fourteen. Subscribe कर दीजिए हमारे चैनल को और जो बेल आइकन है उसे दबाइए ताकि जितने भी fact tech fourteen के नोटिफिकेशन या Updates हैं वो आपको मिल सके। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप किस तरह से slime बना सकते हो अपने घर पे ही। slime आपने देखा होगा, वो थोड़ी सी चिपचिपी चीज़ टाइप का रहता है जिसे आप बहुत इजीली कोई भी शेप या साइज़ में मोल्ड कर सकते हो। slime हम यूजुअली कीबोर्ड वगैरह, कार के डैशबोर्ड को साफ़ करने के लिए यूज़ करते हैं। तो वो कैसे बनाया जाता है वही आज हम देखेंगे। ज़्यादा कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं है, बहुत ही ईजी और सिंपल प्रोसेस है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले कौन कौन सी चीज़ें हमें चाहिए वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले इस तरह का एक कटोरा आपको चाहिए, चाहे कोई भी प्लास्टिक का हो या स्टील का हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लीजिए। उसके बाद जो भी हम मिक्सचर बनाएंगे उसे अच्छी तरह से मिक्स करने के लिए आप कोई भी इस तरह का स्पून वगैरह ले सकते हो। मेरे पास स्पून नहीं है इसलिए मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद आपको थोड़ा सा पानी चाहिए। उसके बाद आपका फेवरेट कलर, जो भी कलर का slime आपको बनाना है आप यूज़ कर सकते हो। मेरे पास ब्लू कलर है, लाइट ब्लू कलर, इसे मैं यूज़ करूँगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा नमक चाहिए, थोड़ा सा क्वांटिटी ही नमक आपको चाहिए होगा। और उसके बाद एक पाउडर, आप कोई सा भी पाउडर यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल कोई भी टैल्क पाउडर, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, कटोरे में थोड़ा सा पानी डालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कटोरे में थोड़ा सा पानी डालते हैं। तो जैसा आप देख सकते हो इतना पानी काफ़ी है। उसके बाद आपको जो भी कलर चाहिए, जो भी कलर का slime आपको चाहिए वो आप लीजिए। मेरे पास जैसे मैंने कहा ब्लू कलर का है, तो मैं थोड़ा सा ब्लू कलर इसमें मिक्स कर देता हूँ। तो जैसा आप देख सकते हो ये ब्लू हो चुका है। अब अच्छी तरह से पानी को आप कलर के साथ मिक्स कर लीजिए। लगभग टेन या फिफ्टीन सेकेंड्स के लिए आप इसे बहुत अच्छी तरह से मिक्स कीजिए। तो अच्छी तरह से ये मिक्स जब हो जाए उसके बाद आपको इसमें पाउडर डालना है, ठीक है। तो हम पाउडर को डालते हैं। तब तक आप डालते जाइए जब तक ये थोड़ा सा आपका गाढ़ा नहीं हो जाता। तो जैसा आप देख सकते हो ये अभी भी लिक्विड है, इसका मतलब यह है कि हमें और थोड़ा सा पाउडर डालना होगा। पाउडर डालिए। अभी इसमें क्या करना है, आपको थोड़ा सा नमक डालना होगा। जैसा आप देख सकते हो मेरे हाथों में थोड़ा सा घर का जो नमक है वो है। इसे हम इसीलिए डालते हैं ताकि जो मिक्सचर है वो आपस में मिक मतलब मिक्स होकर बाइंड हो जाए, यानी थोड़ा थोड़ा चिपक जाए।
कोई ग्लू वगैरह आपको डालने की ज़रूरत नहीं है। अब आप क्या कीजिएगा, और थोड़ा सा पाउडर मिक्स कीजिए। अभी आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ इसे अच्छी तरीके से इस तरह से मिक्स करना है। ये अभी आपको सबसे मेन काम है, बस मिक्स ही करना है। तो इसे आप तब तक मिक्स कीजिए जब तक ये आपका थोड़ा सा जेली टाइप का ना हो जाए। तो जैसा आप देख सकते हो ये लगभग अभी थोड़ा थोड़ा चिपचिपा होने लगा है। इसे और मिक्स कीजिए। तो अभी जैसा आप देख सकते हो ये लगभग मिक्स होकर तैयार हो रहा है। इसे तब तक मिक्स कीजिए जब तक ये अच्छी तरीके से आपके जो कटोरे से ना निकल जाए। तो जैसा आप देख सकते हो ये अभी एक मिक्सचर बन रहा है। तो और भी थोड़ा सा इसे घुमाइए अच्छी तरीके से। तो अभी जैसा आप देख सकते हो ये लगभग हो चुका है, लेकिन फिर भी अगर आप ध्यान से देखो तो थोड़ा सा पानी है, इसलिए हम क्या करेंगे और थोड़ा सा पाउडर इसमें डाल देंगे और फिर से अच्छी तरीके से इसे घुमा लेंगे। अब मैं क्या करता हूँ, मेरे हाथों का इस्तेमाल करता हूँ। तो जैसा आप देख सकते हो तो जैसा आप देख सकते हो ये अच्छी तरीके से अभी निकल चुका है। तो अब हम क्या करते हैं, इसे अच्छी तरीके से इस तरह से, तो जैसा आप देख सकते हो ये लगभग रेडी हो चुका है। अब देख लेते हैं ये हमारे हाथों में लग रहा है क्या। तो जैसा आप देख सकते हो ये हाथों से फिसल रहा है। इसका मतलब यह है कि हमारा जो slime है वो कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। तो जैसा आप देख सकते हो कितनी अच्छी तरीके से ये slime जो है वो बन गया। इसे आप और थोड़ा सा इस तरह से मिक्स कर लीजिए अपने हाथों से। उसके बाद कुछ समय के लिए इस तरह से आइडियल रख लीजिए। फिर इसे कैसे यूज़ करते हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए मेरा ये लैपटॉप है और यहाँ पर कीपैड है, तो ये थोड़ा सा गंदा हो चुका है। तो कैसे आप साफ़ करोगे, slime को लीजिए, अच्छी तरीके से मिक्स कीजिए, उसके बाद इसे इस तरह से सरफेस पर रखकर खींच लीजिए।
कुछ समय के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद आप इसे इस तरह से निकाल दीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो कीबोर्ड आपका बहुत ईजिली साफ हो जाए। इससे क्या होगा, जो भी डस्ट पार्टिकल्स आपका रहेगा वो चिपक जाएगा इस slime से और वो बहुत ईजिली आप निकाल सकते हो। तो चलिए फिर से हम इसे इस तरह से निकाल देते हैं। सिमिलरली यहाँ पर देखिए मेरे पास एक चार्जर है, इसे देख सकते हो आप, धूल मिट्टी लगी हुई है। इसे कैसे साफ करोगे, बस इसे इस तरह से अंदर डालकर निकाल दीजिए। तो जैसा आप देख सकते हो पूरा कंप्लीटली ब्लैक हो गया। इसमें आपका slime लगेगा भी नहीं क्योंकि यह आपका निकल जाएगा बाहर। तो इस तरह से आप किसी भी चीज़ को, किसी भी सरफेस को घर में बनाए हुए slime से बहुत ईजिली साफ़ कर सकते हो। इवन अगर कार का डैशबोर्ड वगैरह, ए सी वेंट वगैरह भी ख़राब हो गया है तो आप उसे बहुत ईजिली इस तरह से साफ़ कर पाओगे। तो गाइज़ आज का वीडियो बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को Like, Share और Subscribe ज़रूर करें। मैं इसी तरह के कुछ नए वीडियोस के साथ आपके सामने फिर आऊँगा। तब तक के लिए take care of yourself. Bye bye.